वेल्कम बैक स्टुडेंट्स आज हम करेंगे किंग्डम फंजाई से पिछली वीडियो पे मैंने किंग्डम मॉनियर और प्रिटिस्टर एक्स्प्लीन किया हुआ है तो आप वहां जाके उन वीडियो को चेक कर सकते हैं सवीता चुटोरियल्स में आज हम करेंगे किंग्डम तो इंग्डम फंजाई इस तरह से है जो अपने फूट के लिए दूसरे और डिपैंड रहते हैं इससे इनके मॉर्फालोजी और हैबिटेट जहां पर यह रहते हैं और जो एक्स्टरनल स्ट्रक्चर है उसमें काफी डिवरस्टी पाए जाती है जब आपका ब्रेड में मॉल्ट मतलब इस डवल्प होता है मोल एक फंजाई की फंजाई का ही पार्ट है और यह और और जो अरज रोट्स और जब आपका और इंग्ड खराब होता है यह दोनों किस वजे से होते हैं दूटु फंजाई इस बिकाउस अफ फंजाई दे कॉम बब मश्रूम यू इट और टोट स्टूंज अर Enfin जाई तो जो मश्रूम हम खरते हैं और टोट स्टूल जो है वह वह उख फंजाई ही है yhtा स्अ जाई करेा फarrass और यूज़े कर दो है पर एक्सेंपल ऐस्था और यूस तू मेक ब्रेड एंड बियर कुछ यूनिस लियर मतलब सिंगल सेल फंजाई होते हैं इस्ट आपको पता है जिनका यूज हम करते हैं घरों में या इसे की दिया हुआ एक्सेंपल वाइट रस्ट पाक्सीनिया वीट में रस्ट पाक्सीनिया नाम की जो डिजीज है वो कॉस करता है ये फंजाई ये एक इंपॉर्टन एक्सेंपल है some are the sources of antibiotics कुछ जो होते हैं वो antibiotic produce करने में help करते हैं जैसे कि for example है pencyllium बनाने में pencyllium एक antibiotic है जो कि फंजाई की help से ही बनाई जाती है फंजाई is a cosmopolitan and occur in air, water, soil and on animals and plants तो ये जो फंजाई है ये cosmopolitan है हर जगह पाई जाती है जैसे कहां कहां एर में, water में, soil में, animals और plants के उपर they prefer a grow in warm and humid places ये mostly कहां होते हैं जहां पर थोड़ी सी नमी होती है और थोड़ी सी गर्माहट होती है उन जगहों पर ये पाई जाते हैं have you ever wondered why we keep food in refrigerator क्या आपको भी सोचा आपने कि हम अपने खाने को food को refrigerator में क्यों रखते हैं yes it is to prevent food from going bad due to bacterial और fungal infection ताकि हमारा जो खाना है वो bacterial और fungal infection की वज़े से खराब ना हो क्योंकि बाहर जो होगा तो बाहर नमी होती है और थोड़ा humid warm भी होता है जिस वज़े से हमारा food जो होता है वो खराब हो सकता है उसमें bacterial और fungal infections हो सकते हैं इसलिए उसको हम safe रखने के लिए उसे हम refrigerators में रखते हैं with the exceptions of east which are unicellular fungi are filamentous बोला east को छोड़ कर east को छोड़ कर जो कि unicellular है जो fungi होती है mostly वो filamentous होती है filamentous structure हमने पीछे देखा था their bodies consist of long slender thread like structures called hyphae उनकी bodies में जो होता है उनकी body long slender thread like structures से बनी होते हैं जिसको हम hyphae कहते हैं the network of hyphae is known as mycelium इनका जो network होता है इनका गुच्छा होता है उसको हम mycelium कहते हैं some hyphae are continuous tube filled with multinucleated cytoplasm कुछ hyphae में क्या होता है कि सारे hyphae जो होते हैं उनके बीच में cell wall present नहीं होती है वो बीच में से पूरे continuous tube like structures होती हैं जो कि filled होती है multinucleated मतलब बहुत सारे nucleus से भरी होई होती हैं cytoplasm में these are called cynocytical hyphae इस तरह की hyphae जिसमें जो की continuous होती है and filled multi nucleated cytoplasm उसको हम बोलते है cynocytical hyphae तो यह complete exams में काफी बार पूछे जाता है other have septa or cross walls in the hyphae others fanzai के बीच में जो उनके hyphae होती है उनके बीच में septa पाया जाता है यह उनको हम cross walls भी बोलते हैं the cell walls of fanzai are composed of kytin and polysaccharides जो fanzai की cell wall होती है वो किससे बनी होती है kytin and polysaccharides से इससे आप underline के लिजे यह important है the most fanzai are heterotrophic and are and observe soluble organic matter from dead substrate and hence are called saprophytes जो most fanzai होती है वो heterotrophic होती है और वो dead decaying organic matters को from the substrate से absorb करती है और उसको हम इस तरह की fanzai को हम saprophytes बोलती है those that depend on living plants and animals are called parasites कुछ ऐसे भी fanzai होती है जो living plants और animals के उपर रहती है उनको हम बोलते हैं parasites they are also live a symbionts यह as a symbionts पी रहते हैं मतलब किसी और organism के साथ association में भी रह सकते हैं अगर इनका association जो यह हमारी fanzai है इनका association algae के साथ होता है तो इसको हम lichens बोलती है इनके association को और अगर इनका association plants के साथ होता है तो इनको हम mycorrhiza बोलते हैं तो important कुछ points आए जैसे कि हम हर पास sinusitic hyphy आया words आये सिरो सेटिक हाइफी आये उसके बाद सेप्रोफाइट्स आये यह फंजाई सेप्रोफाइट्स होते हैं यह इस पैरसाइट्स भी रहते हैं यह सिंबायोंट्स होके भी रहते हैं और सिंबायोंट्स में यह कौन सी दो स्ट्रक्चिर्स पनाते हैं लाइकन सेंडे माइको रहीजा रिप्रदक्शन इन फंजाई कें टेक प्लेस बाई वेजिटेटिटिव मेंस जैसे की फ्रेग्मेंटेशन फिजन एंड बडिंग तो जो फंजाई होती उसमें रिप्रदक्शन जो होता है उसका जो और बडीग के थुब हो सकता है, फिजन होता है, एक बॉडी दो पार्स में डिवाईड होना और फ्रेग्मेंटेशन मैनी पार्स में डिवाईड होना और बडीग होता है कि जो organism है उसके बॉड़ी के ऊपर ही buds develop होते हैं then वो अपने body से organism की body से detach होते हैं और new organisms को develop कर देते हैं as a new organism develop होते हैं asexual reproduction is by spores called conedia asexual reproduction जूकि sports के through होती है तो इन spores को हम conedia बोलते हैं और sporengio spores भी बोलते हैं और zoo spores भी बोल सकते हैं important है ये और sexual reproduction is by oo spores, exo spores and presidious pores के through होती है the various spores are produced in distinct structures called fruiting bodies, जितने भी spores है ये एक distinct structures में develop होते हैं, ये distinct structures इनको produce करती हैं जिने हम fruiting bodies कहते हैं जो की fungi में develop होते हैं the sexual cycle involves the following three steps, जो sexual cycle होती है वो three steps में होती है तो सबसे पहला step है हमार पास fusion of protoplasm between two motile and non motile gametes called plasmo gametes, सबसे पहले fusion होगा protoplasm का, जो two motile motile means moving या non moving gametes होंगे, वो fuse करेंगे तो उनके जो cytoplasm होगा सबसे पहले वो fuse होगा, तो उस process को हम बोलते हैं, plasmo gametes then fusion of two nuclei called karyo gametes, after fusion after fusion of protoplasm, nuclei जो होंगे two motile या non motile gametes के वो fuse करेंगे, उसको हम बोलेंगे karyo gametes, and then third step is miosis in zygote, resulting in haploid spores तो after karyo gametes, miosis karyo gametes, zygote develop होगा, उसमें miosis होगी, जिससे haploid spores develop होगे when a fungus reproduce sexually, sexually, जब fungus reproduce करता है sexually, two haploid hyphes of compatible mating types come together and fuse, तो जो two haploid hyphes होते हैं, hyphes हमने पीछे पढ़ा क्या होते हैं, two haploid hyphes होते हैं, of compatible mating type, जो mating करने के लिए compatible होते हैं, वो आप पास में आते हैं, come together और fuse कर जाते हैं, in some fungi, the fusion of two haploid cells immediately results in deployed cells, जो fungi होता है, उसमें जब 2 haploid cells immediately fuse करते हैं, तो उसके बाद directly हमार पास deployed cell बनता है, जो कि 2N होता है, however, in other fungi, जैसे कि ascomacities और basidiumacities में, an intervening diacaryotic stage develop होती है, बोला कि other fungi, जैसे कि ascomacities और basidiumacities में, एक intervening stage develop होती है, जिसको diacaryotic stage बोलते हैं, N plus N, that is 2 nuclei per cell में, हर cell में 2 nuclei पाए जाते हैं, अकर such a condition is called diacaryon, तो उस condition को जब एक cell में, 2 haploid nuclei पाए जाते हैं, तो उनको हम a diacaryon बोलते हैं, and the phase is called diacaryon phase of the fungus, later the parental nuclei fuse, उसके बाद किया होता है, जो parental nuclei है, वो fuse करते हैं, the cell become a diploid, यही cell फिर diploid बन जाता है, the fungi form fruiting bodies in which reduction division occur, fungi जो होता है, जो fruiting body बनाता है, उसमें reduction division होती है, तो आपको पता है, reduction divisions में क्या होता है, haploid cells की formation होती है, leading to the formation of haploid spores, जिससे की haploid spores developed होते हैं, the morphology of the mycelium, mode of spore formation, and fruiting bodies, form the basis for division of the kingdom, into the various classes, तो mycelium की morphology कैसी है, mode of spore formation कैसा है, spores कैसे बन रहे हैं, fruiting bodies कैसे बनी होई है, इन सब bases पर, जो हमारा kingdom है, fungi, वो various classes में divide है, तो वो हम आगे पढ़ेंगे,